तो नमस्कार स्टुडेंट कैसे आप सब देखिए आशा करते कि आप सब अच्छे होंगे तो देखिए इस्टुडेंट हम यहां पर पढ़ रहे हैं बीए सी फिफ सेमिस्टर के लिए पिर भी से करा रहे हैं क्योंकि यह कई जगह पर अग्जाम में कई जगह नहीं आता है लेकिन जैसे जो हमारे जो स्टेट उनिवर्सिटी होती है बहुत सी उनमें यह एनिलेटर का वाले जो टोपिक है वह आता है तो देखिए इसे आज हम कराते हैं तो अब सबसे पहले हमारे जैणिग तो अब सबाइस में जोटा है कि इसका मतलब होता हैं यहां पर तो लेकिन मैत में ठोड़ा सा अलग मतलब है तो अबुसका एनिलेटर का मिनिंग यह मत समझ जाएगा तो अब करते हैं अलेbra massa लेट डबलो बी एस अबश्च्मोष्पे साट्युध्य की सैं या vector space V over the field F कुछ भी कह सकते हैं then annihilators of W जो W के annihilator क्या कहलाएंगे denoted by W ये 0 का निशान लगा देते हैं इसे W annihilator बोलते हैं is the set of all linear function कैसे linear function का set होगा on V which map या mapping करते हैं each element of W to 0 यानि W2 के हर element की जो mapping है वो 0 में कर देता है ठीक यानि के की W annihilator क्या होगा अगर कोई function belongs कर रहा है V dash को या देखे इस V dash का मतलब है अभी हमने पढ़ा था कि जो ये V star भी बोलते हैं इसे कहीं जगा पर तो इससे आप जो है ना confuse मत होईएगा की V star और जो V dash है ये एक ही बात है ठीक है अब बात करते हैं हम तो V dash तो जहां पर क्या होगा function W is equal to होगा 0 यानि के देखिए मैपिंग कर दिया जीरो बना दिया जहां पर F belongs करेगा डब्लू को अब इसकी दो दो इस पर पॉइंट्स बनते हैं देखिए सबसे पहले क्या होता है इफ डब्लू डब्लू क्या है जीरो है ठीक डैन डब्लू एनिलेटर क्या होगा वी डैश होगा तो देखें १ जीरो का तो डबलू की जग़े हैं पर हमने जीरो का एनिलेटर रखा तो यह वीडैश होता है, यह आपका कई question में और ठोरम में use होगा, secondषए चाहिद वसक्राइज गेटे जीरो फंक्चिनल और वी, क्या होगा देखें वी एनिलेटर है, है यहां पर हमने मान लिया कि देखे यह 0 है थो का डभल ऐनिलीटर जैनी कि दो बार ऐनिलीटर क्या होगा इस सब अब एक चीज दियान रखे ऊपर बले में क्या है अगर एक एनिलीटर है तो यह डबलू होगा विलोंग्स करेगा डबलू को जो function है same ऐसी है यहाँ पर अगर same अब आप इससे में comparison करके आपको बताता हूँ डबलू एनिलेटर था यहाँ डबलू डबल एनिलेटर है यहाँ एफ बिलोंग्स करेगा वी डैश को यहाँ पर विलोंग्स करेगा वी डबल डैश को एफ डबलू इस इकल टू जीरो यहाँ पर भी एफ डबलू इस इकल टू जीरो होगा लेकिन यहाँ पर जो फंक्शन बिलोंग्स करेगा जैकि अगर एक एनिलेटर है तो डबलू करेगा डबल एनिलेटर है तो सिंगल एनिलेटर को करेगा यह और इसके बाद आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं कि अगर यह कोई alpha है बिलोंग्स कर रहा है वी एनिलेटर को तब क्या होगा वी डैश को तो डबलू एलफा इस इकल टू होगा जीरो जहां पर एफ बिलोंग्स करेगा डबलू एनिलेटर को ठीक यह आपकी कुछ कुछ जो कंडीशन थी इसके बाद में एक यह कुछ थियोरम है और देखें जैसे कि एक कमेंट आया था भी एक दो क्लास में मैं उसके बारे में कल भी बात की दी एक स्टुएंट कह रहा है कि सर आप जो है ना थियोरम ही कराते रहते हो आप कोश्चन जो एक्साइस से नहीं क अच्छातर बुक में यह थियोरम में भी होता है और किसी बुख में एक्से साइस की आपकी जो एक्साइज होती है उसमें दिया हुआ होता है ऐसे कोशिट जो आपको सोल करना होता है तो इस सीज़ को लेकर कंफ्यूजन मत पा लिएगा कि आप कोश्टन करा रहे हैं नहीं करा रहे हैं और बात रही कोश्टन कराने की देखिए यह आपकी 12th class तो है नहीं है कि आपको एक कोश्टन जै हैं 5th semester में आ चुके हैं सबसे पहली बात मैं आपको बता देता हूं कि क्लास और लेक्चर में फर्ग होता है हम क्या करते हैं नाइन से जब 12 तक पढ़ते हैं तो हम हम करते हैं classes यानि कि हम classes attend करते हैं लेकिन अगर आप ध्यान दें तो आपका जो graduation हो गया जिसमें आपका ब BSC हो गया BDAC हो गया BBA BC जो भी आप उस पढ़ते हैं graduation और पोस्ट graduation में ज्यादा तरह जगह आपको lecture दिया जाता है ठीक है उसे lecture बोलते हैं अब lecture बोल दिया तो इसके lecture class में आप पूछो कि सर फर्क क्या होता है लेक्चर क्लास में फर्क होता है कि classes में आपको बहुत सारे जो problem है सारे जो question जो आपकी books जो textbook में दिये होते हैं सोल कराय जाते हैं लेकिन lecture में क्या होता है कि आपको एक बर topic clear करा दिया एक दिया दो question करा दिया उसके बाद बाकी चीज़े आपको करनी होती है क्योंकि BSC का syllabus आपको देखने बहुत चोटा लगता है लेकिन अगर आप और इसमें बात और होती है कि देखे classes और lecture में फर्ग क्या होता है आपको आपको जोड़ना सिखाया मैंने कल भी बताया था कि आपको जोड़ना सिखा दिया भी 2 प्लस 2 is equal to 4 है फिर आपको सारे question करा जाएंगे कि exercise दे देते हैं कि 1 प्लस 1 is equal to 2 होता है 7 प्लस 9 16 होता है 11 प फिर क्या होता है आपको जो है 3 प्लस 3 क्या होता है वो आपने जो जो स्टैटेजी सीखी है जो जो तरीक आपने सीखा है उसे imply करके आपको वो question खुद करने होते हैं ज्यादा तर और यहां तो वैसे भी यूट्यूपर पढ़ा रहे हैं तो यहां पर इतनी लंबी classes नहीं क बढ़ेगी और एक exercise को कराने में तीन से चार घंटे की classes लगेंगी आप खुद ही नहीं देख पाऊ गई उसे तो इसलिए क्या किया जाता है जो topics होते हैं जो main topic होते उन्हें करा दिया जाता है साथ में कोई example उसकी theorem या एक या दो question cover करा दिया जाता है बाकि उससे related 11-12 की classes नहीं चल सकती है और main बात है कि इसमें ज्यादा से ज्यादा आपको भी करना पड़ता है और बात रही theorem की तो देखें मैंने बताया है कि कई जगे पर यह theorem के रूप में कई book में कई book में आपको क्या ऐसे example दिया होता है और कई book में आपको क्या दिया होता है exercise के question द then w annulator is a subspace of v dash हमें यह प्रूव करना है यह बहुत important है आपका जो आपके exam में बहुत आता है देखें let w annulator is a non empty subset इसे non empty subset मान लेंगे अगर empty होगा तो कुछ हो गई नहीं वही देन let f और g belongs कर रहा है w annulator को यह मान लेते हैं और तो वहाँ पर क्या होगा f alpha क्या होगा जीरो होगा यह इसकी mapping क्या होगी जीरो होगी जहां पर alpha बिलोंग करेगा w को यह जो हमने पूरी line है हमने क्या है एनिले लेटर की definition से ही ली है ठीक है इसके बाद क्या करते हैं सेम देखें g के लिए होगा g alpha 0 होगा जहां पर alpha belongs करेगा w को अब हम क्या मान लेते हैं कि a b को a b belongs करें फिल्ड को और f और g belongs करें आपको w अनिलेटर को और alpha बिलोंग कर रहा है w को जब यह सब चीने के लिए होगी तो आप जानते हैं देखें a f plus bg यह पूरा function ले लिया और alpha यह क्या होता है a f alpha और bg alpha ठीक अब आपने पढ़ाओगा definition में देखें vector space में ही जाएगा और यह हो जाएगा f alpha bg alpha अभी अभी हमने जो है definition का according f alpha 0 होता है g alpha 0 होता है हमने यहाँ पर 0 रखा थे सारा का सारा 0 हो गया यानि कि यह is equal to हो गया आपका a a f plus bg alpha 0 हो गया यहाँ पर f belong करेगा अब w analyator को g belong करेगा w analyator को and a b belong करेगा field को then तब क्या होगा यह a f plus bg belongs करेगा w analyator को क्योंकि देखें according to definition यहाँ पर भी तो 0 आ गई है यह जो function है इसकी alpha की mapping कर रहा है 0 कर रहा है तो इसका मतलब क्या है यह भी analyator को belong करेगा w analyator is a subspace of vector और वी डैश यानि कि यह इसका सबस्पेस होगा ठीक है इससे क्या पता लग रहा आपको यह आपकी एक theorem थी तो यह आपकी theorem हमने करा दी है इसके साथ यह आप जो है कि इसका screenshot लिए और हम एक अगली theorem पर चलते हैं उसके बाद कि इस यह सबस्पेस और वी यह जो एक वेक्टर स्पेस है और देखेंड है वाइन डैमेंशनल बेक्टर स्पेस ओवर देखेंड है w1 w2ve a subspace of V w1 w2 इसका सबस्पेस है तो हम्हें प्रूव करना है कि w1 w1-w2-anilater जीर्टोगा w2-anilater तो w1 अगर w2 तो यह ऐनिलेटर होगा w1-anilater w2-anilater होगा यह आपसम कहलू हो दीए हमने आरे पास क्या आ है अभी हमी लेकर चलते हैं यहां पर ले लेते हैं कि डबलू वान अनिलेटर इसी में हो जाता है जैसे आपको याद हो कि सेट्फोरी में क्या होता था सेंग यहां पर होता है तो अभी क्या हो गया यह डबल गाल न्य लिटर डबल न्य लिटर डबल डबल दालर इस तरह से जो आपकी है जो एक छोड़ डिफिनिशन जो थिया आपकी यह कही जगे आई कोशें इसके बाद करते हैं और यह एक बूग में एक्जामपल दे रहा है किसी में त्योरम में दे रहा है किसी में आई जी पूशन दे रहा है इस बात को ठीक आप दे जाना आप लोगा इसमें दो चीज प्रूब करनी है कि A W1 प्लस W2 का अनिलेटर क्या होगा इंटर्सेक्शन डवल टू अनिलेटर और यह B पार्ट है कि इसमें W1 अनिलेटर डवल टू अनिलेटर बराबर होगा प्लस डबूबल वन अनिलेटर प्लस डबूब टो आनिलेटर थी तो पहले हम टेए पार्ट करते हैं तो इसमें क्या प्रूब करना है इसका सब्सेट प्रूब करते हैं जब दोनों हो जाएगा तो यह आपस में एक हो जाएगा थो हमें क्या पुरूव करता है कि वीघ्म नेके था मोच को इसी सी को क्या आएगा इस यह था मोच लाड़्ट कि यह एक यह जा एक आस्य के हैंwe एक टून्तुन को को और एंड की इंटरसेक्शन को एंड लगाएंगे एफ बिलोग करेगा डबल टू एनिलेटर को अब देखिए इसके क्या मालेकल एट अलफा इस एनिवेक्टर ओफर डबल वन प्लस डबल टू दैन क्या होगा एलफा को मालेगे एलफा ब्लस एलफा टू जहां पर एलफा करेगा डबल वन को और यालफा टू करेगा डबल टू को जांगे इस की डेफिनेशन का यूज़ करते के एफ अलफा गाउगा क्या होगा हमने अलफा की जीज़ेगे एल फ्लस एलफा टू माना है यह रख देगे जाएक आप एलफा इस इगल को ड़ए कि छी खार ऑंप इसके बाद आजाते हैं कि similarly क्या होबाद सिमिलर इसी तरह से कर लेंगे कि alpha तो यह यहां पर जो alpha 1 है यह क्या है alpha 1 बिलोंग्स कर दा similarly क्या कर लेंगे alpha 2 क्या हो जाएगा यह भी 0 यानि कि alpha 1 की mapping भी 0 और alpha 2 की mapping भी 0 यह according to annilator की definition के साथ से गया तो यहां पर यह 0 रखा यह 0 रखा तो क्या हो गया आपका f alpha 0 आगा जहां पर alpha belongs कर रहा है w1 plus w2 को ठीक देन fb belongs करेगा w1 और w2 के annilator को definition के according अगर alpha belongs कर रहा है w1 w2 को यहां पर क्या करते हैं अगर alpha बिलोंग कर रहा है w तो function बिलोंग करेगा w के annilator को उसके इसाब से कर दिया तो क्या हो गया w1 annilator intersection w2 annilator क्या करेगा इकवल होगा यह subset होगा w1 plus w2 के annilator के इसके बाद भी प्यारते हैं हमारे साह में क्या प्रूब करना है अब की बार हम प्रूब करते हैं कि देखें w1 जो है यहां पर इन्हें अलग अलग लग लेंगे कि w1 एक्वल है या subset w1 plus w2 का तो देखें जब annilator लगाते हैं दोनों साइड में तो यह जो है जो subset का निशान है यह पूर्टा हो जाता है यानि इसकी तरफ था अब यह भूमकर इनकी तरफ हो जाएगा डब्लोवन की तरफ को एन्यलेटर का निशान दो साइड लगा नहीं पर अगें w2 क्या हो गया अगर हमने दूबार लेंगे w2 subset है या इक्वल है यह अब ब्ल्ली तुके तो एन्यलेटर लगाया तोब्लोवन व्ल्लू फ्ल्ली का एन्यलेटर अपीपार्ट बहुत आसां धरी किस हो जाएगा क्यूंकि हम यह भी पूर्व कर चुके है जो आपके ऐपार्ट को इसी यह को लेंगा तरहिए हमें पूर्म करना है करना है W1 intersection W2 का annulator और is equal to W1 annulator plus W2 annulator now हमारे पास क्या है कि W1 plus W2 का annulator is equal to W1 annulator intersection W2 from A जो हमने A वाला पार्ट गया है उसमें से हमने यह निल दिया है यह तो प्रों किया तब यहां पर तो यहां पर replace कर देंगे कि W1 की जग़े W1 annulator के replace किया और W2 की में W2 एनिलेटर के space किया जब replace कर देया तो W1 की जग़े W1 annulator W2 की में W2 annulator और इसका annulator है यहां पर W1 की जगह रहें पर W1 एनिलेटर और एक पहले सी ही है सेम यहां पर हुआ इसके बाद क्या होगा W1 एनिलेटर प्लस W2 एनिलेटर इसका भी एनिलेटर डबल एनिलेटर हो जाने पर यह चैंचिल हो गया निकिया यहां पर यहां पर इसके उपर आपको रेखस्ण पहले और इधर हो जाया है कि यही आपको प्रूव करना था ता है यह बहुत ज़्याद हम लिए बहुत जादा आता यह कोस्चन पाasten तोनों पार्ट आते है जाद अदर इसके और कभी कभी क्या है आपका only a part पूछ ले जाता है बी part अकेला तो बहुत कम पूछा जाता है साथ में आपके लिए रूप पूछ लिया जाता है ठीक है अगर अकेला वैसे नहीं होगा क्योंकि अगर अकेला होगा तब भी आपको यह दो फूरू करने ही है क्योंकि इसी की तरू हमने किया हुए ना तो यह लेकिन हर बार पूरर अग्जाम में आता ही आता है जादतर तो देखे आजके लिए अभी इतना ही काफी है इसके साथ ही अभ हम कल क्लास मिलते एक बहुत ही जादा इंप्रटेंट जिसकी ठोरम है वो कराते हैं और ये दो कोश्चन कराते हैं इसके साथ ही एनिलेटर आपका हम खतम कर देंगे इसके बाद हम देखिए कुछ इसके साथ कराते हैं तो एनिलेटर हाला कि स्लेबस में आपके डिफाइंड नहीं है लेकिन टैक्स बुक में दिया हुआ है इसलिए मैंने ये टोपिक आपको करा दिया CCS University वाले या जो State University है उतरप्रदीश की उनके एक्जामिल काफी आता है तो इसलिए मैंने इसे आपको करा दिया है तो इसी के साथ के कल अगली क्लास मिलते हैं नमस्कार